नमस्कार, आदाब, गुड इवनिंग। आप सब लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। दोस्तों, आज सुबह से भारत की आम जनता टीवी स्क्रीन पे, इंटरनेट पर अपनी इस नज़रें गड़ाई हुई है, क्योंकि आज हमारे देश में साल 2019 का अंतरिम बजट पेश हुआ, जिसको piyush goyal जी ने सबमिट किया पार्लियामेंट में, क्योंकि कुछ कारणवश की वजह से जो हमारे देश के वित्त मंत्री हैं अरुण जेटली जी, वो इस बार का बजट पेश नहीं कर पाए। दोस्तों, बजट को देखने के बाद कई लोग कह रहे हैं कि मोदी गवर्नमेंट का ये मास्टर स्ट्रोक है। मोदी सरकार के जो प्रतिनिधि हैं वो लोग कह रहे हैं कि ये मोदी सरकार का सर्जिकल स्ट्राइक है विपक्षियों के ऊपर, मेनली आपका महागठबंधन के ऊपर। तो विपक्षियों का मानना ये है कि इनके जो वादे हैं वो सारे के सारे खोखले हैं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, जो कि एज यूजुअल पॉलिटिक्स में होता है, एक दूसरे को क्रिटिसाइज करना। जहां तक मैंने इस बजट का आकलन किया, मैंने पाया कि ये बजट भारत के पिछले जितने भी बजट हैं, मेनली आपके जो मोदी गवर्नमेंट की बजट हैं, उनसे ये थोड़ा सा डिफरेंट है। और दोस्तों, ये बजट डिफरेंट करना भी ज़रूरी था, क्योंकि आने वाले कुछ महीनों में हमारे देश में आम चुनाव होने वाले हैं और आप लोगों को पता है कि बजट का प्रभाव चुनाव पर बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है। तो आज संसद का जो माहौल था वो देखने लायक था। कहीं मायूसी थी तो कहीं पूरी की पूरी जोश भरी हुई थी, हाउस जोश, हाय सर। तो देखते हैं कि 2019 के अंतरिम बजट में हमारे लिए जानने को क्या-क्या है। इस वीडियो में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट जो बजट के पॉइंट हैं वो आप लोगों के सामने मैं पेश कर रहा हूं। आप लोग खुद इस बजट का आकलन कीजिए और बताइए कि ये बजट कितना सही है या आप लोगों को इसमें त्रुटि नजर आती है। निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए, क्योंकि एक लाइक तो बनता है यार। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हमारी फैमिली बड़ी हो, और अगर बहुत अच्छा लगे तो नाइस कमेंट तो लिख ही सकते हैं आप लोग, या चलो कोई ना, आप सिर्फ ये लिख दो हाउस जोश हाय सर। तो निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर और देखते हैं अंतरिम बजट 2019 के कुछ इंपॉर्टेंट पहलू।
ये हमारे piyush goyal जी हैं जिन्होंने इस बार का अंतरिम बजट पेश किया। तो सबसे पहला पॉइंट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इस बजट का ये था कि पाँच लाख रुपए तक की आय पर अब कोई आयकर नहीं लगेगा। पिछले साल तक ढाई लाख रुपए तक आपका कोई भी आय नहीं लगता था, मतलब कि कोई भी Income tax नहीं लगती थी। मोदी गवर्नमेंट का ये पहली बॉल पे ही सिक्सर था कि आन, कि आने वाले समय में अब पाँच लाख रुपए तक की आय पर कोई भी Income tax नहीं लगेगा। इस टैक्स छूट का लाभ तीन करोड़ मध्यवर्गीय करदाताओं को मिलेगा। नए स्लैब के मुताबिक पाँच लाख रुपए तक की कमाई करने वालों को कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा, जबकि पाँच लाख से दस लाख रुपए तक की कमाई पर बीस फीसदी आयकर लगेगा, जबकि दस लाख से अधिक आमदनी वाले से तीस फीसदी कर वसूला जाएगा। मतलब कि आपका जो पाँच लाख से दस लाख रुपए है और आपका दस लाख रुपए से ऊपर गए, उनका स्लैब बढ़ा दिया गया है। तो एक जगह कटौती हुई है तो दूसरी जगह उसको बढ़ा दिया गया है, क्योंकि मिडिल क्लास को ध्यान में रखते हुए ही आपका पाँच लाख रुपए तक कोई आयकर नहीं रखी गई है। और सरकार ने पाँच फीसदी वाला जो टैक्स स्लैब है उसको पूरी तरह खत्म कर दिया है। तो पहला पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट तो आपका ये है। दूसरा, बैंक और पोस्ट ऑफिस में जमा राशि पर मिलने वाले ब्याज पर टीडीएस में छूट दस हजार से बढ़ाकर चालीस हजार रुपए हुई है। मतलब कि आप जो भी पैसे बैंक या पोस्ट ऑफिस में जमा करते हैं उस पर जो आपको ब्याज मिलता है, जो उस पर इंटरेस्ट मिलता है, उस पर जो टीडीएस कटता है, पहले ये टीडीएस दस हज़ार रुपये तक कटता था, अब ये चालीस हज़ार रुपये तक कटेगा। मतलब कि अब आपका ये स्लैब और बढ़ गया है। किराए से होने वाली दो दशमलव चालीस लाख रुपए तक की आमदनी पर टीडीएस नहीं लगेगा। मतलब कि अगर मान लीजिए कि आप किसी भी चीज़ को किराए पर देकर उस किराए से आपकी आमदनी हो रही है और अगर वो आमदनी दो दशमलव चालीस लाख रुपए तक है तो उस पर आपको कोई भी टीडीएस नहीं लगेगा। इससे पहले क्या होता था कि एक दशमलव अस्सी लाख रुपए इसकी सीमा थी, उसके बाद आपको टीडीएस देना पड़ता था। टीडीएस का मतलब होता है टैक्स डिडक्शन एट सोर्स। जहां से भी पैसा जनरेट होता है वहां पर आपको टैक्स काट के सरकार को देना पड़ता होगा, इसे कहते हैं टीडीएस। आगे बढ़ते हैं, आगे कहते हैं अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम में अगर घर बुक करा रहे हैं तो उसके ब्याज पर मिलने वाली छूट 31 मार्च 2020 तक बढ़ाई गई है। मतलब कि अगर किसी ने अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम में घर की बुकिंग कराई है तो उसको जो ब्याज पर मिलने वाली छूट है वो 31 मार्च 2020 तक बढ़ा दी गई है।
अगला है दोस्तों, दूसरा घर होने पर उसके किराए से होने वाली आय को Income tax में दो साल तक दिखाने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कि अगर आप, आपके पास दो घर गए और दूसरे घर से अगर आपको कोई आमदनी हो रही है तो दो साल तक आपको उस आमदनी पर Income tax देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट, स्टैंडर्ड डिडक्शन आपका पहले चालीस हज़ार रुपये था, इसको बढ़ाकर अब पचास हज़ार रुपये तक कर दिया गया है। नेक्स्ट दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों रेलवे की। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि पहले रेलवे का बजट हमारे देश में पहले प्रस्तावित किया जाता था, लेकिन अब रेलवे बजट और आम बजट दोनों आपका साथ में आता है, क्योंकि रेलवे बजट लागू करने का नियम अंग्रेजों का था जिसको कि मोदी सरकार ने बदल दिया था। सबसे पहला है दोस्तों, piyush goyal ने कहा रेलवे में विकास कार्यों के लिए एक दशमलव अट्ठावन लाख करोड़ का प्रावधान किया गया है। मतलब कि इस बार आपका रेलवे बजट एक दशमलव अट्ठावन लाख रुपए का है और पिछले साल ये जो बजट था वो एक दशमलव अड़तालीस लाख करोड़ रुपए था, जिसको बढ़ाकर इस बार एक दशमलव अट्ठावन लाख करोड़ कर दिया गया है। और piyush goyal का मानना है कि ब्रॉड ब्रॉड गेज नेटवर्क पर सभी मानव रहित क्रॉसिंग खत्म की जा चुकी है। मतलब कि अब इंडिया में आपको जितने भी ब्रॉड गेज हैं उन पे आपकी जितनी भी मानव रहित क्रॉसिंग थी उन्हें ख़त्म किया जा चुका है। देश में विकसित हुई semi high speed train Vande Bharat express, जो कि नई दिल्ली से वाराणसी चलने वाली है, लोगों को विश्व स्तरीय सफ़र का एहसास कराएगी। मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम पहली बार रेलवे के नक्शे पर आए हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, दोस्तों अगला जो piyush goyal ने पॉइंट रखा वो आपका किसानों के लिए है और इसे भी कहीं ना कहीं मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है, क्योंकि अभी जब एमपी में, राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनी तो कांग्रेस ने किसानों का जो कर्ज था उसको सिरे से माफ़ कर दिया। तो मोदी सरकार का जो अगला हिट था वो ये है कि अब छोटे किसानों को हर साल छः हज़ार रुपये की मदद की जाएगी। ये मदद सीधे उनके बैंक खातों में पहुंचेगी। ये किस्त साल में तीन हिस्सों में आएगी। जिन किसानों के पास दो हेक्टेयर तक की ज़मीन है उन्हें ही इस योजना का लाभ मिलेगा और piyush goyal का दावा है कि 12 करोड़ किसान परिवारों को इसका लाभ मिलेगा। तो ये एक और मास्टर स्ट्रोक निकला। किसान खुश, सरकार खुश।
और अगला है दोस्तों, बजट में ऐलान किया गया है कि अब इक्कीस हजार रुपए तक कमाने वाले श्रमिकों को अब सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा। इसके अलावा जिन मजदूरों की तनख्वाह पंद्रह हजार रुपए प्रति महीने तक की है, उन्हें पेंशन दी जाएगी। इसके लिए हर महीने सिर्फ सौ रुपए की राशि जमा करनी होगी। साठ साल की उम्र के बाद हर मजदूर को तीन हजार रुपए प्रति महीना मिलेगा और इस योजना से करीब करीब दस करोड़ मजदूरों को लाभ मिलेगा। साथ ही अब किसी श्रमिक की मौत पर ढाई लाख रुपए की बजाय छह लाख रुपए मुआवजा दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं अगर आप देख रहे होगे तो पिछले बजट के अकॉर्डिंग इस बजट को पूरी तरह दुगना कर दिया गया है। अगला है दोस्तों कि आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले हमारे देश में पूरे विश्व में एक आंकड़े आए। उस आंकड़े के तहत बीते 45 सालों में इस वक्त भारत में बेरोजगारी सबसे चरम सीमा पर है और अक्सर इस सरकार को इस आंकड़े पर घेरा जाता है। तो उस आंकड़े को देखते हुए piyush goyal ने यह कहा कि रोजगार के आंकड़ों पर घिरी सरकार ने अपने बजट में ऐलान किया कि अभी तक मुद्रा योजना के तहत पाँच करोड़ से अधिक लोन दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि ईपीएफओ के अनुसार दो करोड़ से अधिक लोगों को नौकरी मिली। piyush goyal ने कहा कि आज युवा सिर्फ नौकरी नहीं कर रहा बल्कि नौकरियां दे भी रहा है। अब इसमें कितनी सच्चाई है और ये कितना झूठ है, इसका अंदाज़ा एक आम जनता ही लगा सकती है। अगला है दोस्तों, हमारे जो केंद्रीय मंत्री piyush goyal ने ऐलान किया कि इंटरनेट डेटा खर्च में 50 गुना बढ़ोतरी हुई है। भैया जियो आ गया तो बढ़ोतरी तो होगी ही होगी। piyush goyal ने ऐलान किया कि सरकार का लक्ष्य है कि अगले पाँच साल में एक लाख डिजिटल गांव बनाए जाएं। नेक्स्ट है दोस्तों, अगला जो पॉइंट है वो हमारे बॉलीवुड से रिलेटेड है। अभी कुछ दिन पहले हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई बॉलीवुड स्टार से मिले, जैसा कि आप लोग को स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा सेल्फी टाइम। तो वित्त मंत्री piyush goyal ने अपने बजट में फिल्म इंडस्ट्री का ध्यान रखा। उन्होंने कहा कि अब फिल्म शूटिंग की परमिशन के लिए सिंगल विंडो की व्यवस्था की गई है। मतलब कि अगर एक सिंगल विंडो से फिल्म शूटिंग का क्लियरेंस मिल जाएगा, आपको भागा दौड़ी नहीं करनी पड़ेगी। पहले ये व्यवस्था सिर्फ विदेशी फिल्म फिल्मों वालों के लिए ही थी, मतलब कि जो हॉलीवुड से आते थे इंडिया में शूटिंग करने के लिए, सिंगल क्लियरेंस की सिस्टम पहले उन्हीं लोगों के लिए थी, लेकिन अब बॉलीवुड वालों को भी इसका लाभ मिलेगा। तो हाउस जोश, हाय सर।
नेक्स्ट, अब महिलाओं के लिए क्या है? महिलाएँ कहती हैं कि हमारे लिए क्या? तो piyush goyal कहते हैं कि ठहरो बहन ठहरो, अगर किसी महिला को बैंक से चालीस हजार तक का ब्याज मिलता है तो उस पर टीडीएस नहीं लगेगा। उन्होंने ऐलान किया है कि उज्ज्वला योजना के तहत आठ करोड़ गैस कनेक्शन बांटे जाएँगे। नेक्स्ट दोस्तों, ये वो मुद्दा है जिसको लेकर मोदी गवर्नमेंट प्रेज भी की गई, मोदी गवर्नमेंट क्रिटिसाइज भी की गई, और ये है दोस्तों गौ मुद्दा। अब देखते गए कि गायों के लिए जो एक्टिंग वित्त मंत्री हैं piyush goyal, उन्होंने क्या कहा अपने बजट में। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय गोकुल मिशन के लिए साढ़े सात सौ करोड़ रुपए का ऐलान किया जाता है। इसके अलावा राष्ट्रीय कामधेनु आयोग का गठन किया जाएगा, साथ ही मछुआरों के लिए भी तोहफा दिया जाएगा, उन्हें अब ब्याज में दो फीसदी तक छूट मिलेगा। तो कहीं ना कहीं अगर आप लोग देख रहे होंगे दोस्तों, तो मिडिल क्लास फैमिली को दिमाग में रखते ही, मिडिल क्लास फैमिली और लोअर मिडिल क्लास फैमिली को दिमाग में रखकर ये बजट बनाया गया है। Next one, GST, good and services tax, जो बहुत सारे लोगों के गले से नीचे उतरा ही नहीं। piyush goyal ने यह ऐलान किया कि नए घर खरीदने वालों पर जीएसटी का भार कम करने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा जो नई कंपनियाँ खोल रही हैं उनको राहत देते हुए कहा कि अब सिर्फ 25 फीसदी ही कॉरपोरेट, कॉरपोरेट टैक्स भरना होगा। पहले ये स्लैब दोस्तों ज़्यादा था, नियर बाई 26.54% था, अब ये 25 फीसदी कर दिया गया है। अब देखते हैं कि आने वाले समय में और क्या चीज़ें लागू होती हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है दोस्तों हमारे देश का जो मिशन, स्पेस मिशन है, उस पर piyush goyal ने कहा, क्या कहा। जैसा कि आप लोग हर जान, हर कोई जानते हैं कि बीते कुछ समय में भारत ने अंतरिक्ष के क्षेत्र में इतिहास में, मतलब कि भारत ने अंतरिक्ष के क्षेत्र में इतिहास रचा है। piyush goyal ने अपने बजट भाषण में अंतरिक्ष क्षेत्र के बारे में बात की। उन्होंने कहा कि भारत 2022 से पहले अपने मिशन गंगायान को पूरा कर लेगा, गगनयान को पूरा कर लेगा।
और दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि सरकार ने डिफेंस बजट को बढ़ाकर तीन लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा करने का फैसला किया है और ये भारत के इतिहास का सबसे बड़ा डिफेंस बजट है आज तक के भारत के इतिहास का उन्नीस सौ सैंतालीस तक से। और एक बात याद रखिएगा दोस्तों कि ये तीन लाख करोड़ का जो बजट है वो पाकिस्तान की पूरी बजट से कहीं ज़्यादा है। मतलब कि हमारा डिफेंस बजट इक्वल टू पाकिस्तान के बजट से भी ज़्यादा। और सरकार ने यह दावा किया है कि वन रैंक वन पेंशन लागू कर दिया गया है। अब तक पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए जवानों को दिए जा चुके हैं और सभी जवानों के लिए तनख्वाह और भत्ते बढ़ाए गए हैं। तो जय जवान जय किसान, किसान खुश जवान खुश तो देश खुश। तो दोस्तों ये था कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट piyush goyal के पिटारे से। और भी इन्होंने कई सारी स्कीम्स हैं जो कि लॉन्च की हैं, जिसके लिए मैं आप लोगों के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। तो अब आप लोग खुद से आकलन कीजिए और बताइए कि ये जो बजट है वो कहाँ तक आप लोगों के हित में है और कहाँ तक आप लोगों के अहित में है। उम्मीद है आप लोग कमेंट ज़रूर करेंगे। So wish you all a very good luck, take care, good bye, Shaba खैर।